बैट के करने वाले आसोनों में इस्थित्पोनासन का अभ्यास आप देख रहे हैं पीस अभ्यास को कम से कम पांच मिनिट करना चाहिए और पांच मिनिट जब अभ्यास करेंगे आप तो पेट का मोटापा, बाह का मोटापा, जांगों का मोटापा, पीठ के तरफ का मोटापा, गर्दन भुमाईएगा तो गर्दन का भी मोटापा, थाराइट की विमारी दिरे दिर दूर होगी पाचन सकती मजबूत होगा, भूक अच्छी लगेगी, खाईएगा, पचेगा और सरीर में लगेगा, लगातार करते रिस अभ्यास, अंग्ठा को भी छुना है भाबू, अंग्ठे को छुना है, योग के भीना जीवान अधूरा है, और जो बेक्ती जिस घर में योग नहीं होगा, उस घर में बिमारियों का भंडार रहेगा, उस घर में आलमारी पर दवाखाना खुर जाएगा, दवाई भरा पड़ा रहेगा, चिठी पतरी के बाज़ आए, डॉक्टर वाला पूर्जा अब रहेगा जोला में, मंदिर जाने के बाज़ आए, सुबा सुबा डॉक्टर क्या नंबर लगाते वे नजर आईएगा, इसलिए, राथ पे चड़ने के बाज़ आए, लोग एंबुलेंस पे घूम रहा है, इसलिए, इन सारे चीजों से बचने के लिए, यदि बचना चाहते हैं, तो सुबा सुबा योग करिए, मंदिर जाने को मिलेगा, सुबा सुबा योग करिए, राथ पे घोड़ा पे चड़ने को मिलेगा, इमुलेंस छुड जाएगा, सुबा सुबा योग करिए, आपको रसगुला खाने को मिलेगा, काला जामुन मिलेगा, क्योंकि सुगर हो जाएगी या रसगुला रायते हुए नहीं खा पाईएगा, करीब हैं ये सभ्यास को, अभी तो, आप गीन भी रही थी क्या, अभी आस कर रहे थी कि देखिए, यहां मर सुरू किया, देखिए कैसे किया जाता है, लगातार करिए आप लोग, फास्ट फास्ट करना पड़ेगा बाबो, मरियल टाइप का नहीं, कले बाबा बोल रहते हैं कि यह आसन में भी लोग मरियल टाइप का करता है, कुख कुख कहां, ओह करते हुए, इसा नहीं करना है, समझे कि आरती उतार रहे हैं, माकाली का, भगवती का, तृष्मागवान का, संकर जी का, आरती उतारी ये, आरती की धाल सजी है, और इस्वर का ध्यान करते हुए, मन में गैत्री मंत्रों का, ओंकार घजाब करते हुए, अभ्यास करिए, बहुत सुंदर अभ्यास,